हालो गाइज गुड मॉरिंग दिस यो डी कुमर्सर इंगले स्टेन और एंवोटिवेटर मस्कार दोस्तों मैं डी कुमर्सर कैसे आप लोग आशा करता हूं अच्छे होंगे आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए नई सिक्षा नीती के बारे में कुछ बताने जा आपने न्यूज में पढ़ा होगा कही न कहीं देखा होगा तो आज मैं आप लोग के लिए नई सिक्षा नीती के बारे में बहुत ही सिंपल तरीका से बताने जाए आपकी भासा में ताकि अगर मेरा मानना है कि पांच क्लास का बच्चा भी यहां आ जाए तो वह असानी से समझ आएगा कि एक्ष्वल में नई सिक्षानीति क्या है आईए मैं बताता हूं सबसे पहले नई सिक्षानीति को जानने के लिए आप पहले का पढ़ाई का जो सेड्यूग था उसको आप जानिए और उसके अमुसार से आप नई सिफ्चानिटी को समझे तो यह आपके लिए बहुत ही आसान हो सबसे पहले मैं आप लोग को बता दू कि पहले की जो पढ़ाय होती थी क्लास क्लास एक, दो, ती, चार, पांच, छे, शाथ, आठ, ने, देश, इग्यारव और बाराव एलेवेंथ और टूएंथ राइट इसके बाद बी एए बिककाम बी एससी इसके बाद आपका होता था पी जी दो साल का बाराव होता था पीजी दो साल फोस्ट ग्रिजुएट जिसको आप लोग म में एम कम मसी भी बोल सकते हैं राइट तो यह तो आप अच्छी तरह से जानना है कि पहले बच्चे क्लास वन में जाते थे इस बाद क्लास टू में थी में फोर फाइब सेक्स सेवें एट नाइन टैन और एलेवें टुएट जि तो यह जो पाराग्राफ है पुराना इस्टरी का यह अच्छी तरह आप जानते हैं अब मैं इसी क्या धार पे आपको नहीं सिक्छा नीति के बारे में बताता हूं यह जो क्लास इसको 10 प्लस 2 के नाम से जाना जाता है अब जो नया पेटर्न आया है उसको 5 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 4 के माधियम से जाना जाएगा एक्छल में यह क्या है तो यही में चीज़ है इसी को आपको समझना है तो देख लिजिए आप क्लास 1 और 2 यह दोनों 1 और 2 को मिला करके यहां पर 5 साल था जिसको हम लोग फॉंडेशन के कोर्स के नाम से जानेगा है यह फॉंडेशन कोर्स है यह 5 यह 5 को सबसे पहले आप समझे कि 5 क्या असानी से पहले का पेटर्न था 10 प्लस 2 आपका पेटर्न है 5 3 3 4 इसी को समझना है तो क्लास 1 और 2 के जो बच्चे थे जो दो साल में पूरा कर दे थे उनको अब 5 साल लगेगा पास साल में इसको दो भागों मानागा पहला 3 और 2 जो होता है बच्चों का इसको हम लोग बोलते प्लेश पूर यानि कि अब जो बच्चे हैं वो तीन साल जो बच्चे जाएंगे फर्स टाइम स्कूल में वो खेलने के लिए जाएंगे उनको खेल के माध्यम से कुछ न कुछ समझाया जाएगा और बताया जाएगा खेल के माध्यम से ही उसको सिखाया जाएगा पहले बच्चे स्कूल जाने से हैजिटेट होते थे ताकि क्योंकि क्लास में पढ़ाई होती थी अब बच्चे स्कूल में तीन साल खेलने के लिए जाएंगे इसको इसलिए इसमें इंक्लूड किया गया ताकि बच्चे स्कूल जाने में हैजिटेट ना हो और वो आसानी से तो इसको जाए ये बीना किसी प्रॉब्लेम के और खुछी से खेलने के लिए तो तीन साल जो बच्चे हैं वो खेलने के लिए जाएंगे जिसमें KG, LKG, UKG जो भोता था ये तीन साल राइट इसमें प्लेग बच्चे खेलने के लिए जाएंगें इंट्रेस्ट जागे आँ और यह जो 2 साल होगी उसमें class 1 & 2 होगा। तो यह जो 5 साल है तो गौन हर सहता है कि 5 साल को जो है 5 साल में बच्चे को अपनी मात्री भासा ऩार जो अगे एक बढ़ंगी की वीशहेन के तोर पर पढ़ा जाएगा। लेकिन इसमें स्कूल इस बात का जोर नहीं दे सकता है कि आपको इंगलिस में ही पढ़ना है सरकार ने कहा है कि आप चाहें तो इंगलिस में पढ़ सकते हैं लेकिन स्कूल दवाब नहीं डालेगा इंगलिस में पढ़ने के लिए यानि कि आप एक तरह से ये समझ लें कि 5 साल तक बच्चे की जो पढ़ाई होगी वो उसकी मात्रिभाशा में होगी तो 1, 2, क्लास समझ गाँ, 3 और 2, 4, 3, 4, 5, 3, 4, 5 झाल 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 इसमें फॉस्ट पार्ट यानि फॉस्ट इयर अगर फॉस्ट इयर अगर कोई स्टुड़न्स पढ़ता है उसको सार्टिफिकेट दिया जाएगा फॉस्ट इयर को सार्टिफिकेट के नाम से जानते हैं सेकेंड इयर अगर पढ़ेंगे बच्चे उसको सेकेंड डिप्लोमा मिलेगा अगर पढ़ेंगे इसको डिगरी मिलेगा और फॉर्थ इयर जो पढ़ेंगे चोथा साल इसको रिसर्च दिया जाएगा कि इसमें कुछ जैदा बदलाब नहीं हुआ है इसमें वी बीएव इकम प्येशव हट गया यानि कि अप सब्लच अपने अनुसार कोई बी सब्लेक हैं क्रेंस सब्सक्राइब निढ़ नए करते थे राइट और फिर से पढ़ाई करने पर टी कुछ दिन ऐना तो इसमें क्या है कि अगर आप ωs का मानता दिया जाएङए दो साल बाद भी आप निया सकते हैं और सेकेंड शेकेंपर और जाएगा ठोड्य यड कर लिए तो डिगरी जो होता है फोर्थ यह जिए इसके बाद आपका हो जाएगा फीजी अगर आप ठोड्य डिगरी किये हैं तो फीजी आपका दोशाल का और अगर आप रिसर्च किया है तो पीजी आपका बॉन यह यह फंडा पसानी से समझें बहु तो यह नई सिक्षानिती जो फिलहाल लागू नहीं हुआ है अभी पुराना ही चलेगा और जब राष्टपती साइन मोहर करेंगे तो एक्ट में लागू हो जाएगा इसके बाद जागर के लागू होगा दो तीन साल इनको लगवी शक्ता है तो देख लिजे नई सिक्षानि में सरकार ने एक वोकेशनल कोर्स भी जोड़ा है और कंप्यूटर कोर्णिक मेरा कहाने का तात्वर है कि यह जो मेरी लेस्टेज में बच्चे जाएंगे तो यह बहुत यह अच्छी बाग है कि वोकेशनल यानि कि कोई अगर कार्पेंटर का काम सीखना साता है सिलाई सीख यह बहुत अच्छी बात है जो मेरी लेस्टेज में आपका होगा तो यह आपकी नई सीख्चानिती है बहुत अच्छा है देख लें आप लोगे स्क्रीन सोट ले लें और मैं आसा करता हूँ कि आप अच्छे से समझ गए होंगे जय हिंद जय भाग